Hello friends, तो आज हम बनाएंगे बहुत ही हेल्दी और टेस्टी नाश्ता, जिसे हम कच्चे आलू और गेहूं के आटे से बनाकर तैयार करेंगे। आप इसे बच्चों को टिफ़िन में भी दे सकते हो और सुबह शाम के नाश्ते के लिए बनाकर खा सकते हो। बहुत ही कम टाइम में बनकर तैयार हो जाता है, बहुत ही कम इंग्रेडिएंट चाहिए होते हैं इस नाश्ते के लिए। अगर आपको हमारी recipe पसंद आए तो प्लीज़ हमारी video को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। चलिए बनाना शुरू करते हैं recipe को। इधर नाश्ते को बनाने के लिए इधर हमने एक बाउल में एक मीडियम साइज़ का आलू लिया है, कच्चा आलू। इसको धुल के और छील के रख लिया था। उसके बाद मीडियम साइज़ का ग्रेटर लेंगे, उससे हमें ग्रेट कर लेना है आलू को। सारा आलू इसी तरीके से हमें ग्रेट करना है। आपके पास बारीक वाला ग्रेटर है तो वो भी ले सकते हो, मीडियम साइज़ वाला वो भी ले सकते हो। उसके बाद ग्रेट करने के बाद दो से तीन बार हमें इसे धुल के अच्छे से क्लीन कर लेना है आलू को। ऐसे लच्छेदार होने चाहिए आलू ग्रेट किए हुए, तभी नाश्ता बहुत ही टेस्टी बनता है। उसके बाद लेंगे एक कटोरी भरकर इसमें हम पालक बारीक कटा हुआ धुल के क्लीन कर लिया था पालक को और बारीक बारीक कट कर लिया था। इसको हम डाल देंगे बाउल में। उसके बाद एक मीडियम साइज़ का प्याज लेंगे बारीक कटा हुआ, इसको डाल देंगे इसमें। उसके बाद दो चम्मच भरकर हम टमाटर डालेंगे, इसके सीड्स निकाल दिए थे, उसके बाद लेंगे हम। उसके बाद दो चम्मच भरकर शिमला मिर्च डालेंगे बारीक कटी हुई। प्याज नहीं खाते हो तो स्किप भी कर सकते हो। उसके बाद अदरक लेंगे ग्रेट की हुई, वो डाल देंगे। दो से तीन ग्रीन चिली डालेंगे बारीक कटी हुई। फ्रेश हरा धनिया डालेंगे बारीक कटा हुआ, इससे ना नाश्ता बहुत ही टेस्टी बनता है धनिया से। उसके बाद टेस्ट अकॉर्डिंग इसमें हम नमक डाल देंगे। और सारी चीज़ों को, सब्जियों को हमें अच्छे से इसमें मिक्स कर देना है आलू के साथ में। सारी सब्जियां अच्छे से मिक्स कर देंगे। सब्जियां अच्छे से मिक्स हो चुकी हैं। उसके बाद डालेंगे आधा कटोरी भरकर गेहूं का आटा। इसमें गेहूं का आटा थोड़ा सा कम डालेंगे, ज़्यादा नहीं डालेंगे। उसके बाद डालेंगे ब्लैक पेपर, काली मिर्च का पाउडर आधी चम्मच। उसके बाद डालेंगे धनिया पाउडर आधी चम्मच, जीरा पाउडर डालेंगे आधा चम्मच। उसके बाद डालेंगे हल्दी। हल्दी थोड़ी सी कम डालेंगे, ज़्यादा येलो नहीं करना है, पीले पीले से हो जाएंगे। उसके बाद रेड चिली फ्लेक्स डाल देंगे आधा चम्मच। तीखा आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हो। और सारी चीज़ों को अच्छे से इसमें मिक्स कर देंगे। उसके बाद लेंगे एक कटोरी भरकर सूजी। सूजी हमें बारीक वाली लेनी है, तभी नाश्ता अच्छा बनेगा। बारीक वाली नहीं है तो मिक्सी में आप चला सकते हो, घर में उसको बना सकते हो। उसके बाद सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करने के बाद पानी लेंगे, थोड़ा थोड़ा करके इसमें हम पानी डालेंगे, एकदम से नहीं डालेंगे। और इसको साथ के साथ अच्छे से मिक्स करते जाएंगे।
हमें इसका बैटर ना थिक सा बनाना है, पतला नहीं बनाना है, ना ही ज़्यादा गाढ़ा होना चाहिए, ना ही ज़्यादा पतला होना चाहिए। कंसिस्टेंसी आप इसकी देख सकते हो, इस तरीके की रखनी है आपको। उसके बाद 10 मिनट के लिए इसे हमें ढककर छोड़ देना है रेस्ट पे, ताकि अच्छे से सूजी फूल जाए। 10 मिनट हो चुके हैं, उसके बाद हम लेंगे ऑयल गरम किया हुआ, उसमें डालेंगे जीरा, इसमें तड़का लगाने वाले हैं। उसके बाद राई डालेंगे और सफ़ेद तिल। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करके हम पका लेंगे और तड़का इसमें लगा देंगे नाश्ते में। तड़का लगा के आप नाश्ते को बनाओगे ना तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है। और मिक्स कर देंगे। इधर पेस्ट बनकर रेडी हो गया है। इधर हमने एक पैन ले लिया है, इसमें दो चम्मच भरकर ऑयल लेंगे। आप इसे कढ़ाई में भी बना सकते हो और ज़्यादा ऑयल लेने की इसमें बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। उसके बाद बैटर को लेंगे और इसमें डाल देंगे। इसे पतला पतला सा इसको फैला देंगे, ज़्यादा पतला तो नहीं होगा, ये थोड़ा सा मोटा रहता है, थिक इस तरीके से, और इसको राउंड शेप में इस तरीके से फैला देंगे और गैस को मीडियम फ्लेम पे ही रखेंगे। उसके बाद डालेंगे इसमें सफ़ेद तिल। अगर आपके पास ब्राउन तिल है वो भी आप ले सकते हो। इसके ऊपर से थोड़ा थोड़ा करके डाल देंगे। नाश्ता देखने में भी अच्छा लगता है और खाने में भी। उसके बाद रेड चिली फ्लेक्स डाल देंगे ऊपर से थोड़ी थोड़ी करके इस तरीके से, आप देख सकते हो video में। और गैस को मीडियम फ्लेम पे ही करके हमें अच्छे से इसको सेकना है। उसके बाद हम इसको पलट देंगे। दोनों तरफ हमें अच्छे से गोल्डन ब्राउन कलर आने तक पकाना है। इस तरफ तो अच्छे से गोल्डन ब्राउन कलर आ चुका है, पीछे साइड से भी इसे हम सेक लेंगे। दोनों तरफ सिक गया है नाश्ता और बहुत ही प्यारा कलर आया है, आप देख सकते हो। इनको निकाल लेते हैं और जो बचे हुए उन्हें भी सेक लेंगे। इधर नाश्ता हमारा बनकर रेडी हो गया सारा, आप देख सकते हो बहुत ही कम टाइम में ये नाश्ता बनकर रेडी हो गया और बहुत ही हेल्दी है। आप बच्चों के लिए इसे बना के टिफ़िन में दे सकते हो। अगर आपको हमारी recipe पसंद आई है तो प्लीज़ प्लीज़ हमारी video को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर लेना ताकि हर video का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। Thank for watching. मिलते हैं आपको अगली video में।